nikon mirrorless users भाई लोग यार अब खुश हो जाओ आप, क्योंकि nikon ने यहाँ पर स्पेशली वेडिंग्स यूज़र्स के लिए, वाइल्ड लाइफ यूज़र्स के लिए, ठीक है, इवेंट्स फोटोग्राफी के लिए और स्पोर्ट्स फोटोग्राफी के लिए रिसेंट में ही दो न्यू लेंस को लॉन्च कर दिया है दोस्तों। एंड देखा जाए तो यार nikon ने इन पाँच सालों में यार जो लेंस की जो पूर्ति है ना वो पूरी तरह से कर दिया है। अब nikon यूज़र्स के लिए मैं कह सकता हूँ कि यार अगर आप थर्ड पार्टी लेंस की तरफ ना भी देखो ना तो भी nikon में आने वाले जितने भी लेंसेज हैं ना, एक महंगे लेंस और एक सस्ते लेंस, हर तरह के लेंस को परचेज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे nikon ने दो ऐसे लेंस को लॉन्च कर दिया है ना, जिससे कि यार मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ nikon यूज़र्स भाई लोगों के लिए। और अब देखा जाए तो यार वीडियोग्राफर्स और फोटोग्राफर्स को ना एक बहुत बड़ी राहत मिली है। दोस्तों आज मैं दोनों लेंस की बात करने वाला हूँ, बट जो सबसे पहला लेंस की बात करने वाला हूँ ना वो स्पेशल लेंस है दोस्तों। तो दोस्तों ये जो लेंस उन्होंने लॉन्च किया है वो टेलीफोटो का हाई जूम लेंस है दोस्तों। जो पहला लेंस है वो है NIKKOR का फुल फ्रेम का लेंस है, ये जेड सीरीज़ का है, ठीक है, वो है सत्तर से एक सौ अस्सी एम एम, ठीक है। अपर्चर की बात करूँ तो यहाँ पे एफ टू पॉइंट एट का अपर्चर उन्होंने दिया है। और मैं कह सकता हूँ दोस्तों अगर बात की जाए सत्तर दो सौ M M F two point eight V R S lens का, ये उसका जस्ट लाइट वर्जन है। अब लाइट वर्जन क्या है कि देखिए यहाँ पे सत्तर से वो दो सौ एम एम था, ठीक है, और यहाँ पे सत्तर से एक सौ अस्सी एम एम यहाँ पे दिया गया है, मीन्स जो बीस एम एम का focal length है उसको कट किया गया है। बट यहाँ पे अपर्चर की बात करो तो यहाँ पे एफ टू पॉइंट एट दिया गया है दोस्तों, जो कि मुझे इस लेंस में सबसे ज़्यादा पसंद आया है। क्योंकि देखा जाए तो ये एस कैटेगरी का लेंस नहीं है, क्योंकि नॉन एस कैटेगरी का लेंस है और साथ ही साथ इस लेंस में आपको we are support नहीं मिल रहा है, जो कि आपको सत्तर दो सौ एम एम में F two point eight V R S उस वाले सीरीज़ में मिल रहा था। बट ये जो लाइट वर्जन आया है, मैं स्पेक्स आपके साथ शेयर करूंगा, क्या एलिमेंट्स इसमें आपको देखने को मिलते हैं वो भी शेयर करूंगा, साथ ही साथ टेक्नोलॉजी क्या यूज़ की गई वो भी शेयर करूंगा, और वेडिंग्स के लिए कितना ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है, क्योंकि जिस प्राइस रेंज में आया है ना ये सबसे ज़्यादा सरप्राइज़ करने वाला है nikon यूज़र्स के लिए कि जिस प्राइस रेंज में ये लेंस आया है। और जो दूसरा लेंस आया है ना उसका भी जो प्राइस है ना, स्पेशली वो जो लेंस आया ना वाइल्ड यूज़र के लिए, ठीक है, स्पोर्ट्स वाइल्ड लाइफ यूज़र्स के लिए अफोर्डेबल प्राइस में आया है। मतलब अब देखा जो शौकिया वाइल्ड लाइफ यूज़र्स है, ठीक है, जो आप पाँच छः लाख रुपए नहीं खर्च करना चाहते हैं, बट अगर मैं बात करूँ दो लाख से भी नीचे अगर बात करूँ, अगर ऐसा एक वाइल्ड लाइफ लेंस मिल जाए तो क्या ही बात है दोस्तों। तो उसके बारे में हम बाद में बात करेंगे, बट सबसे पहले मैं बात करने वाला हूँ यहाँ पे सत्तर एक सौ अस्सी एम एम का जो focal length आया है टेलीफोटो हाई जूम का, उसकी अगर मैं एम आर पी आपके साथ सबसे पहले मैं तो शेयर कर देता, मुझसे यार अब नहीं रहा जा रहा है।
तो देखिए, सबसे पहले मैं बात करता हूँ कि सत्तर दो सौ M M F two point eight V R S lens की जो एम आर पी है वो दो लाख पंद्रह हज़ार के आसपास है, ठीक है। और इस लेंस की अगर मैं बात करूँगा तो ये जो लेंस आया है ना वो एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ पिचानवे रुपये का ये लेंस आया दोस्तों। अब देखा जाए तो यार पूरे पिचानवे, साढ़े पिचानवे हज़ार का यहाँ पे आपको प्राइस डिफरेंस देखने को मिल जाता है। यहाँ जो आपको फोकस लेंथ देखने को मिलता है, सबसे पहले तो देखिए फुल फ्रेम लेंस है। अगर आप ए पी एस सी में यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली ये 1.5 से क्रॉप कर जाएगा। अगर आप फुल फ्रेम में इसको यूज़ करते हैं तो focal length wide आपको 70 एम एम मिलेगा। और टेले की बात करूँ तो यहाँ पे आपको 180 एम एम का focal length देखने को मिलेगा। अपर्चर की बात करूँ तो यहाँ पे एफ टू पॉइंट एट है और मुझे सबसे ज़्यादा जो इस लेंस में पसंद आया है ना इसका अपर्चर वैल्यू, क्योंकि यार इसके अपर्चर वैल्यू से बिल्कुल भी छेड़खानी नहीं किया गया है। प्राइस बहुत ज़्यादा डिफरेंस है देखने को मिल रहा है। वैसे देखा जाए तो जिस प्राइस में अगर आया है ना तो यहाँ पे अगर वेरिएबल अपर्चर भी दे देता तो भी मतलब ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होती, बट यहाँ पे अपर्चर से बिल्कुल नहीं छेड़खानी की गई है, एफ टू पॉइंट एट ही रखा गया है। अब देखिए एफ टू पॉइंट एट अगर मैं बात करूँ, सबसे पहला जो बोके बनना है, ठीक है, बहुत ही नेचुरल एंड बहुत ही अल्टीमेट बोके आपको देखने को मिले। बैकग्राउंड डीफोकस की बात करें तो वो भी बहुत ही मतलब बहुत ज़्यादा डीफोकस बनना है, जब भी जूम करेंगे तो और भी ज़्यादा डीफोकस हो जाता है। लो लाइट ये लेंस होने वाला है दोस्तों, क्योंकि एफ टू पॉइंट एट है, काफ़ी लो लाइट परफॉर्मेंस से करेगा। साथ ही साथ जितना ज़्यादा वाइड ओपन अपर्चर होता है दोस्तों, जो फोकस होता है ना उतना ही ज़्यादा फास्टली वर्क करता है, ठीक है, एक्यूरेट होता है, ठीक है। तो ये सारे बेनिफिट आपको एफ टू पॉइंट एट aperture के साथ मिलने वाला है। तो सबसे पहले मैं बता दूं कि ये किन किन जॉनर्स में आप यूज़ कर सकते हो। सबसे पहला कि अगर आप वेडिंग यूज़र है तो फर्स्ट कि आप इसको यूज़ कर सकते हो, आप इससे कैंडिड शॉट ले सकते हो, ठीक है, आप फोटोग्राफी वीडियोग्राफी दोनों चीज़ों शॉट ले सकते हो। साथ ही साथ इवेंट्स में अगर आप यूज़ करना चाहते हो इवेंट्स में यूज़ कर सकते हो। और अगर कोई अगर शौकीन है यार कि मुझे स्पोर्ट्स में भी थोड़ा यूज़ करना है, बर्ड वॉचिंग वाइल्ड लाइफ में भी थोड़ा बहुत इसको लेंस को यूज़ करना है, तो डेफिनेटली इस लेंस को आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे अगर मैं लेंस की अगर मैं वेट की बात करूँ तो यहाँ पे सिर्फ सात सौ पचानवे ग्राम का ये लेंस है, मीन्स बहुत ही compact and light weight होने वाला है। अब बताता हूँ आपको कि इस लेंस में कौन-कौन से एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है। एंड मैं जब इसके स्पेसिफिकेशन में गया तो मैं वहाँ पे भी इम्प्रेस था कि जो इसके एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है ना, बहुत ही अच्छे एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है। तो यहाँ पे देखिए 19 एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है 14 ग्रुप में। और अगर मैं बात करूँ यहाँ पे सत्तर दो सौ, वहाँ पे 21 एलिमेंट्स को यूज़ किया गया था। तो देखिए यहाँ पे दो एलिमेंट्स वैसे कम दिए गए हैं। और मैं और भी ज़्यादा इंप्रेस हुआ जब यहाँ पे मैंने देखा कि 5 तो यहाँ पे ई डी एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है, एक सुपर ईडी एलिमेंट्स को भी यूज़ किया गया है और तीन स्फेरिकल एलिमेंट्स को भी यूज़ किया गया है। और मैं अगर ये सब पढ़ने के बाद मैं यही सोच रहा था कि यार जहाँ पे हम सोचेंगे कि हमें क्वालिटी को बहुत ज़्यादा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, तो देखिए दोस्तों जो एलिमेंट्स यूज़ हुए ना, वैसे सिर्फ दो एलिमेंट्स कम है, बट यहाँ पे और भी डिफरेंस है। ये चौदह ग्रुप में डिज़ाइन है तो वो 2.8 जो सत्तर दो सौ है वो अठारह ग्रुप में डिज़ाइन है। तो कहीं ना कहीं अगर मैं क्वालिटी की बात करूँ तो 100 परसेंट तो आप अचीव नहीं कर सकते हो, बट 80 85 परसेंट नाइन्टी परसेंट के अंदर अंदर आप अचीव कर लोगे अगर फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी काफ़ी बेहतर तरीके से की जाए दोस्तों। इसमें जो फिल्टर को यूज़ किया गया 67 एम mm के फ़िल्टर्स को यूज़ किया गया है। यहाँ पे अगर मैं एक दो चीज़ें अगर कमी बताऊँ इस लेंस की, सबसे पहला तो देखिए ये एस कैटेगरी का लेंस नहीं है, मीन्स जो एस कैटेगरी में सत्तर दो सौ में जो एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है वो ज़्यादा सुपीरियर है आपके कंपेयर करें तो ये नॉर्मल वाले लेंस से। दूसरा कि आपको लेंस में कोई भी वीआर का सपोर्ट नहीं मिलेगा, मीन्स अगर आप इसको फुल फ्रेम कैमरा में यूज़ करोगे, जो कि सारे ही कैमरे में हमारा वीआर सपोर्ट आता है, तो वहाँ पे क्या होगा कि आपको बॉडी से वीआर का सपोर्ट मिलेगा, लेकिन एपीएससी में करोगे इसको यूज़ तो आपको कोई भी वीआर सपोर्ट नहीं मिलेगा दोस्तों। अब बात करते हैं टेक्नोलॉजी की कि इस लेंस में किन टेक्नोलॉजी को यूज़ किया गया है। और देखा जाए तो प्राइस जो डिफरेंस होता है ना उसमें बहुत तरह का डिफरेंस आपको देखने को मिलता है। तो जो टेक्नोलॉजी यूज़ किया गया, सबसे पहले स्टेपिंग मोटर की बात करूँ तो ठीक है, लेंस में स्टेपिंग मोटर को यूज़ किया गया ऑटो फोकस के लिए, जो कि बहुत ज़्यादा फास्ट, क्वाइट, ठीक है, बहुत ही एक्यूरेट फोकस करता है। दूसरा स्फेरिकल एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है, तो आपको तो पता ही होगा अगर मेरे लेंस वाले वीडियो सेक्शन देखते हैं आप कि स्फेरिकल एलिमेंट्स किस लिए यूज़ होते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो इलेक्ट्रॉनिक मैग्नेटिक जो मैग्नीशियम का जो कम्युनिकेशन है ना, ठीक है, जब भी आप लेंस के अपर्चर वैल्यू को यूज़ करते हैं, ठीक है, बहुत ही फास्ट ऑटो फोकस के यूज़ करते हैं, तो जिनके कम्युनिकेशन है ना वो बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग है। एंड दोस्तों मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये लेंस कैसा लगा, और स्पेशली जिस प्राइस रेंज में आया है ना एक लाख उन्नीस हज़ार नौ सौ पचानवे रुपये का, मैं तो बहुत ज़्यादा इंप्रेस हूँ और बहुत खुश हूँ nikon यूज़र्स भाई लोगों के लिए। स्पेशली सत्तर एक सौ अस्सी एम एम का आपको फोकस लेंथ आपको देखने को मिल जाएगा। अपर्चर की बात करूँ तो एफ टू पॉइंट एट के साथ देखने को मिल जाएगा, ये मुझे बहुत अच्छा लगा, ठीक है। तो मुझे कमेंट करके बताइएगा ये लेंस आपको कैसा लगा है। अब करते हैं दूसरे लेंस की बात दोस्तों। तो दोस्तों जहाँ पे सत्तर एक सौ अस्सी एम एम का जो फोकस लेंथ है वो एंड हो जाता है, मतलब इससे आगे आप नहीं जा पाते हैं। वैसे अगर आप teleconverter यूज़ करते हैं जहाँ पे आपको nikon का वन पॉइंट फोर एक्स और टू एक्स का सपोर्ट मिल जाता है। वैसे मैं बात करूँ जहाँ पे 180 एम एम का जो फोकस लेंथ है जो ख़त्म हो जाता है ना, वहाँ जो दूसरा जो उन्होंने लेंस को लॉन्च किया है ना वो स्टार्ट हो जाता है। तो ये फुल फ्रेम का लेंस होने वाला है जेड सीरीज़ का, ठीक है। फोकस लेंथ की बात करें तो 180 एम एम से 600 एम एम का यहाँ पे आपको फोकस लेंथ देखने को मिल जाएगा। अपर्चर की बात करूँ तो यहाँ पे 5.6 से 6.3 यहाँ पे अपर्चर का सपोर्ट मिलेगा। बट इसमें एक खास बात ये है दोस्तों कि ये वीआर सपोर्ट है, मीन्स इस लेंस में आपको 5.5 का वाइब्रेशन डिटेक्शन का सपोर्ट आपको देखने को मिलेगा। मैं कह सकता हूँ दोस्तों इस लेंस का भी अगर आप एमआरपी सुनेंगे ना दोस्तों, तो स्पेशली जो यार शौकिया तौर पे अगर वाइल्ड लाइफ शूट करते हैं या फिर प्रोफेशनल लेवल पे भी अगर फोटोग्राफी शूट करते हैं, specially wild life photographers, sports photographers अगर वो यूज़र है तो यार इसकी जो एमआरपी है ना बहुत ही अफोर्डेबल, ठीक है, बहुत ही कम प्राइस में आया है। जो इस लेंस का एमआरपी रखा गया है सिर्फ और सिर्फ एक लाख सत्तर हज़ार का एमआरपी रखा गया है। और मैं जब ये लेंस लॉन्च हुआ था वो कुछ दिन पहले ही हुआ था, एंड मैं प्राइस को देख के ना बहुत ज़्यादा शॉक्ड हो गया कि यार सत्तर दो सौ उसका एक लाइट वर्जन जिसका सिर्फ एम आर पी एक लाख बीस हज़ार है। और यहाँ पे देखिए ना, ठीक है, एक सौ अस्सी से छः सौ एम एम दोस्तों बहुत ज़्यादा रेंज है ये, और वो भी सिर्फ एक लाख सत्तर हज़ार में। यार बहुत ही सरप्राइज़ दिया nikon ने। स्पेशली दोस्तों इस लेंस को किन लोग यूज़ कर सकते हैं तो मैंने बता ही दिया है, वाइल्ड लाइफ यूज़र्स अगर यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, स्पोर्ट्स यूज़र्स अगर करना चाहते हैं। साथ ही साथ अगर मैं एयरक्राफ्ट की बात करूँ तो बहुत फोटोग्राफर्स अब ऐसी फोटोग्राफी को शूट करते हैं, एरोप्लेन्स की फ़ोटोग्राफी को, तो वहाँ पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं दोस्तों। लेंस के ऑटो फोकस को फास्ट करने के लिए दोस्तों यहाँ पे स्टेपिंग मोटर का यूज़ किया गया है, जो कि बहुत ज़्यादा फास्ट और एक्यूरेट है दोस्तों। साथ ही साथ एक प्लस पॉइंट इस लेंस में ये भी देखने को मिलता है कि यहाँ पे आपको वी आर सपोर्ट है, 5.5 का यहाँ पे वाइब्रेशन रिडक्शन का सपोर्ट है। मींस आप शटर स्पीड को काफ़ी लो करके फोटोग्राफी शूट कर सकते हो, जहाँ पे आपको आईएसओ को इंक्रीज करने की ज़रूरत नहीं है। शटर स्पीड लो कीजिए और आपको बहुत ही बेहतर एक्सपोजर मिल जाएगा। लेंस की अगर मैं बिल्ड क्वालिटी की बात करूँ तो ये जो लेंस है दोस्तों वो फुल्ली वेदर सील्ड लेंस है। यहाँ पे अगर मैं फिल्टर साइज़ की बात करूँगा तो यहाँ पे देखिए 95 mm का फिल्टर साइज़ दिया हुआ है। और यहाँ पे अगर मैं लेंस की वेट की बात करूँ, कंपेयर इसके जो आसपास के जो लेंसेज है उससे बहुत ही ज़्यादा lightweight है, सिर्फ उन्नीस सौ पचानवे ग्राम का ये लेंस है दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों इस लेंस के एलिमेंट्स की, तो देखिए लेंस में 25 एलिमेंट्स को यूज़ किया गया है, जिसमें 17 ग्रुप में डिज़ाइन किया गया है। और यहाँ पे आपको 6 ईडी एलिमेंट्स का यूज़ किया गया है और एक स्फेरिकल का। फ्रंट अगर मैं एलिमेंट्स की बात करूँ फ्रंट ग्लास में, तो यहाँ पे फ्लोरीन कोटिंग का यूज़ किया गया है। और यहाँ पे बात करूँ, यहाँ पे 9 ब्लेड्स डायफ्राम की ओपनिंग है। मीन्स अगर डिफोकस की बात की जाए या फिर बोके इफेक्ट्स की बात की जाए, ठीक है, बहुत ज़्यादा यहाँ पे अल्टीमेट आने वाला है। सबसे अच्छी बात है मुझे जो इस चीज़ की लगी है इसकी एमआरपी को, क्योंकि सिर्फ एक लाख सत्तर हज़ार का जो प्राइस रखा गया है, ठीक है, थोड़ा बहुत यहाँ पे जो एलिमेंट्स की जो क्वालिटी है सुपीरियर नहीं है, लेकिन इस प्राइस रेंज में आपकी जो एक नीड है ना कि आ, लोग एक डेढ़ लाख खर्च करके एक ऐसा लेंस चाहते हैं जहाँ पे जो फोकस लेंथ है वाइड आपको 180 mm मिल जाता है और टेले आपको मिल जाता है 600 mm। और दोस्तों सबसे मज़ेदार बात कि आप अगर 2x का teleconverter ख़रीद लेते हो ना तो ये 1200 mm तक जा सकता है, जो कि बहुत ज़्यादा। जो 1200 सौ mm की बात करूँ ना दोस्तों तो 10 लाख से ऊपर के लेंस में आपको देखने को मिलता है दोस्तों। तो ये बहुत ज़्यादा सरप्राइज़ nikon ने दिया है स्पेशली वेडिंग यूज़र्स के लिए और स्पेशली एक बिगनर अगर वाइल्ड लाइफ की बात करूँ जो एंट्री करना चाहता है या फिर जो प्रोफेशनल लेवल पे भी शूट कर रहा है या जो थर्ड पार्टी लेंसेज को यूज़ कर रहा है, तो भाई आप लोगों के लिए ना बहुत ही परफेक्ट वाइल्ड लाइफ लेंस और बहुत ही परफेक्ट वेडिंग लेंस को nikon ने लॉन्च किया है। तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा और आप खुश हो कि नहीं यार, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना आपको ये वीडियो कैसा लगा है। यार मुझे तो बहुत खुशी हो रही है nikon जो सब्सक्राइबर भाई लोग हैं उनके लिए कि काफ़ी अच्छे लेंस उन्होंने nikon ने यहाँ पे लॉन्च किया है और आने वाले टाइम में यार जो इनकी कमी है लेंसों की ना वो भी पूरी कर देंगे। बेफिक्र होके आप इसको कैमरे को यूज़ कर सकते हो। लेंस को परचेज़ की थर्ड पार्टी की तरफ मत जाइए, इसके बहुत सारे लेंस है दोस्तों। चैनल पे अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है तो आपको पता ही है दोस्तों कि ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो आपके लिए मैं लाता रहता है दोस्तों। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल पे अगर आपने फर्स्ट टाइम विजिट किया है सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का वीडियो आपके साथ में शेयर करता रहता हूँ दोस्तों। चलिए दोस्तों एक नए वीडियो में जल्दी आपसे मुलाकात होती है, तब तक के लिए गुड बाय।